Drishti IAS के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से, जिसमें हमने आपसे पूछा था, हाल ही में समाचारों में देखा गया Naegleria Fowleri क्या है? आपके ऑप्शन थे ऑप्शन ए कवक, ऑप्शन बी जीवाणु, ऑप्शन सी अमीबा या फिर ऑप्शन डी शैवाल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी अमीबा। आप में से कई व्यूअर्स ने इस प्रश्न का एकदम ठीक जवाब दिया है। जिधर अपने सुझाव, प्रतिक्रियाएं और जवाब हमें भेजते रहिए, हमें इसका इंतजार रहता है। चलिए अब आगे की बात को एक्सप्लेनेशन से समझते हैं। हाल ही में केरल राज्य में एक दुर्लभ संक्रमण के कारण एक 15 वर्षीय लड़के की मृत्यु हो गई। ये दुर्लभ संक्रमण Naegleria Fowleri या दिमाग खाने वाले अमीबा के कारण हुआ, इसलिए विकल्प सी सही है। Naegleria Fowleri एक अमीबा है जो मिट्टी और गर्म मीठे पानी जैसे झीलों, नदियों और गर्म झरनों में रहता है। आपको बता दें, ये अमीबा एक कोशीय जीवित जीव है। इसे आमतौर पर दिमाग खाने वाला अमीबा कहा जाता है। Naegleria Fowleri एक गर्मी प्रेमी यानी कि थर्मोफिलिक जीव है, जिसका अर्थ है कि यह गर्मी में पनपता है और गर्म पानी पसंद करता है। ये 115 डिग्री फ़ारेनहाइट यानी कि 46 डिग्री सेल्सियस तक के उच्च तापमान पर अच्छे से बढ़ता है और इससे भी अधिक तापमान पर थोड़े समय तक जीवित रह सकता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी अमीबा। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। तो आज के एपिसोड का पहला प्रश्न है, Indian grey hornbill की आईयूसीएन स्थिति क्या है? आपके ऑप्शन है least concern, near threatened, vulnerable या फिर इंडेंजर्ड। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए लीस्ट कंसर्न। चलिए एक्सप्लेनेशन साइड की बात को समझते हैं। हाल ही में पुदुचेरी में शंकर बरनी नदी के पास कूड़ापक्कम में भारतीय ग्रे हॉर्नबिल देखा गया। बता दें कि भारतीय ग्रे हॉर्नबिल अधिकतर वृक्षीय होता है और आमतौर पर सूखे मैदानों, खुले आवासों, शुष्क पर्णपाती जंगलों और कांटेदार झाड़ियों वाले जंगलों में जोड़े में पाया जाता है। भारतीय ग्रे हॉर्नबिल नाम पक्षियों की इस प्रजाति की अनोखी सींग जैसी चोंच को दर्शाता है। नर के ऊपरी जबड़े पर नुकीला काला आवरण होता है, जबकि मादा में अपेक्षाकृत कम मात्रा में होता है। इस पक्षी की लंबाई 50 सेंटीमीटर और वजन लगभग 370 से 400 ग्राम होता है। इन्हें आईयूसीएन रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न श्रेणी में रखा गया है, इसलिए विकल्प ए सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए लीस्ट कंसर्न। अगला प्रश्न है, एंटेरोवायरस संक्रमण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये एक व्यापक शब्द है जिसका उपयोग वायरस के समूह के लिए किया जाता है। कथन दो है, भारत में अभी एंटेरोवायरस का प्रकोप नहीं देखा गया है। उपरोक्त में से कौन सा सही कथन सही है या फिर है, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, यानी केवल एक कथन ही सही है।
हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने यूरोप के कुछ देशों में एंटेरोवायरस संक्रमण की बढ़ती घटनाओं पर चेतावनी जारी की है। बता दें कि एंटेरोवायरस एक व्यापक शब्द है जिसका उपयोग वायरस के एक समूह के लिए किया जाता है। इसमें eco virus, Coxsackie virus, enterovirus और पोलियो वायरस शामिल है, इसलिए कथन एक सही है। हालांकि इस वायरस में हल्का संक्रमण होता है, लेकिन ये बच्चों और उच्च जोखिम वाले समूहों में घातक हो सकता है। एंटेरोवायरस संक्रमण रोगियों में कई प्रकार के लक्षण प्रकट करता है, जैसे कि हाथ, पैर और मुंह की बीमारी, सूजन वाली मांसपेशियों की बीमारी, त्वचा पर लाल चकत्ते, वायरल मेनिंजाइटिस और एंसेफेलाइटिस आदि। भारत में एंटेरोवायरस का प्रकोप केरल, कर्नाटक, गुजरात, महाराष्ट्र, असम और अंडमान द्वीप समूह से बताया गया है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ए, यानी केवल एक कथन ही सही है। अगला प्रश्न है, डिजिटल और सतत व्यापार सुविधा पर वैश्विक सर्वेक्षण किसके द्वारा जारी किया गया? आपके ऑप्शन है विश्व व्यापार संगठन, संयुक्त राष्ट्र आर्थिक आयोग, एशिया प्रशांत के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक आयोग या फिर अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय मानक संगठन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एशिया प्रशांत के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक आयोग। हाल ही में एशिया प्रशांत के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक आयोग यानी यूएनईएससीएपी द्वारा डिजिटल और सतत व्यापार सुविधा पर वैश्विक सर्वेक्षण जारी किया गया, इसलिए विकल्प सी सही है। इस सर्वेक्षण के मुताबिक भारत ने डिजिटल और सतत व्यापार सुविधा के प्रति अपनी प्रतिबद्धता प्रदर्शित करना जारी रखा है। इस वर्ष के सर्वेक्षण में 140 से अधिक अर्थव्यवस्थाओं को शामिल करके 60 व्यापार सुविधा उपायों का मूल्यांकन किया गया है। वर्ष 2023 में तिरानवे दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत के प्रभावशाली स्कोर के अलावा 2021 में नब्बे दशमलव तीन दो प्रतिशत के प्रभावशाली स्कोर के साथ भारत को वैश्विक व्यापार सुविधा प्रयासों में सबसे आगे रखा गया है। 2023 के सर्वेक्षण ने विभिन्न उपसंकेतकों में भारत की असाधारण प्रगति को मान्यता दी है, जिसमें देश ने चार प्रमुख क्षेत्रों में 100% का सही स्कोर हासिल किया है। इन क्षेत्रों में शामिल हैं पारदर्शिता, औपचारिकताएं, संस्थागत व्यवस्था एवं सहयोग और कागज रहित व्यापार। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी, यानी कि एशिया प्रशांत के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक आयोग। अगला प्रश्न है, ग्लोबल क्राइसिस रिस्पांस ग्रुप यानी जीसीआरजी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, भारत अभी तक इस समूह में शामिल नहीं हुआ है। कथन दो है, इसकी देखरेख चैंपियंस ग्रुप द्वारा की जाती है। उपरोक्त में से कौन से ऐसे कथन सही है या फिर हैं, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस के निमंत्रण को स्वीकार करते हुए Bharat global crisis response group यानी जीसीआरजी में शामिल हो गया, इसलिए कथन एक सही नहीं है। गौरतलब है कि ग्लोबल क्राइसिस रिस्पांस ग्रुप यानी जीसीआरजी की स्थापना मार्च 2022 में संयुक्त राष्ट्र महासचिव द्वारा की गई थी। इसकी स्थापना का उद्देश्य खाद्य सुरक्षा, ऊर्जा और वित्त में परस्पर जुड़े संकटों से संबंधित महत्वपूर्ण वैश्विक मुद्दों को संबोधित करना था। इसकी देखरेख चैंपियंस ग्रुप द्वारा की जाती है, जिसमें Bangladesh, Barbados, Denmark, Germany, Indonesia और सेनेगल के प्रतिनिधि शामिल हैं। इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प बी सही है, यानी कि इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा किसान संकट सूचकांक किस संस्थान से संबंधित है? आपके ऑप्शन है केंद्रीय द्वीप कृषि अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय अंतर्देशीय मात्स्यिकी अनुसंधान संस्थान या फिर केंद्रीय बारानी कृषि अनुसंधान संस्थान। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, केंद्रीय बारानी कृषि अनुसंधान संगठन। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। केंद्रीय बारानी कृषि अनुसंधान संस्थान यानी C R I D A क्रीडा किसान संकट सूचकांक नामक एक प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली विकसित कर रहा है, जो भारत के लिए अपनी तरह की पहली प्रणाली है। इसलिए विकल्प डी सही है। इस तरह के सूचकांक को बनाने के पीछे मुख्य उद्देश्य फसल हानि या विफलता और आय के झटके के रूप में कृषि संकट को कम करना है। ये सूचकांक इस संकट का अनुमान लगाने का प्रयास करेगा, साथ ही भविष्य में किसानों के संकट के बारे में केंद्रीय, राज्य, स्थानीय और गैर सरकारी एजेंसियों सहित विभिन्न हितधारकों को पूर्व चेतावनी देकर गांव या ब्लॉक स्तर तक इसके प्रसार को रोकेगा। बता दें कि केंद्रीय बारानी कृषि अनुसंधान संस्थान यानी क्रीडा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आई सी ए आर के तहत एक संस्था है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प डी, केंद्रीय बारानी कृषि अनुसंधान संस्थान। अगला प्रश्न है, Geocoding के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये किसी स्थान के पते या विवरण को भौगोलिक निर्देशांक में परिवर्तित करता है। कथन दो है, हाल ही में इसे जीएसटीएन रिकॉर्ड में पते के विवरण की सटीकता सुनिश्चित करने के लिए पेश किया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। हाल ही में जीएसटी नेटवर्क यानी जीएसटीएन ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए Geocoding कार्यक्षमता को लाइव कर दिया। बता दें कि जीएसटीएन पहले ही व्यवसायों के 1.8 करोड़ प्रमुख स्थानों को जियो कोड कर चुका है। Geocoding किसी स्थान के पते या विवरण को भौगोलिक निर्देशांक में परिवर्तित करता है, इसलिए कथन एक सही है। इसे जीएसटीएन रिकॉर्ड में पते के विवरण की सटीकता सुनिश्चित करने और पते के स्थान और सत्यापन प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करने के लिए पेश किया गया है, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। अगला प्रश्न है, विश्व स्तर पर Cheetah की आयुसीएन स्थिति क्या है? आपके ऑप्शन है लीस्ट कंसर्न, एंडेंजर्ड, वल्नरेबल या फिर क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, वल्नरेबल। हाल ही में मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान यानी केएनपी में एक और चीते की मौत हो गई। बता दें कि चीता पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे तेज स्थलीय जानवर है। ये एकमात्र बड़ा मांसाहारी है जो मुख्य रूप से अत्यधिक शिकार और निवास स्थान के नुकसान के कारण भारत से पूरी तरह से नष्ट हो गया। ये 1975 से साइट्स परिशिष्ट में शामिल है। 2009 में इसे जंगली जानवरों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण यानी सीएमएस पर कन्वेंशन के परिशिष्ट एक में भी सूचीबद्ध किया गया था। विश्व स्तर पर इस प्रजाति को आईयूसीएन की संकटग्रस्त प्रजातियों की रेड लिस्ट में वल्नरेबल के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। इसकी वर्तमान आबादी 7000 से भी कम है, जो मुख्य रूप से अफ्रीका के सवाना में पाई जाती है। इसलिए विकल्प सी सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी, वल्नरेबल। अगला प्रश्न है, वन अधिकार अधिनियम यानी FRA 2006 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, अधिनियम पारंपरिक वन निवासी समुदायों के अधिकारों को कानूनी मान्यता प्रदान करता है। कथन दो है, ये जनजातीय आबादी को पुनर्वास और निपटान के बिना बेदखली से बचाता है। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक सुनवाई में कहा कि वन अधिकार अधिनियम के तहत वन निवासियों में न केवल मान्यता प्राप्त आदिवासी और अन्य पिछड़े समुदायों के लोग शामिल हैं, बल्कि उक्त भूमि पर रहने वाले अन्य समूह भी शामिल हैं। आपको बता दें कि वन अधिकार अधिनियम यानी FRA 2006 वन में रहने वाले आदिवासी समुदायों और अन्य पारंपरिक वन निवासियों के वन संसाधनों के अधिकारों को मान्यता देता है। इसलिए कथन एक सही है कि समुदाय की बुनियादी ढांचागत जरूरतों को पूरा करने हेतु विकासात्मक उद्देश्यों के लिए वन भूमि के आवंटन का अधिकार भी प्रदान करता है। भूमि अधिग्रहण, पुनर्वास एवं निपटान में उचित मुआवजा और पारदर्शिता का अधिकार अधिनियम 2013 के संयोजन में FRA आदिवासी आबादी को पुनर्वास और निपटान के बिना बेदखली से बचाता है, इसलिए कथन दो भी सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही है। चलिए अब हम पहुंच गए एपिसोड के अंतिम प्रश्न पर। तो अंतिम प्रश्न है, हाल ही में समाचारों में देखा गया ताकेशिमा द्वीप समूह स्थित है। आपके ऑप्शन है Japan Sea, South China Sea, Yellow Sea या फिर ईस्ट चाइना सी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, जापान सी। चलिए एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। हाल ही में जापान ने विवादित ताकेशिमा द्वीप समूह पर किए गए सैन्य अभ्यास पर दक्षिण कोरिया के समक्ष विरोध दर्ज कराया है। बता दें कि ताकेशिमा द्वीप समूह जापान सी के मध्य में स्थित है। ये कोरियाई प्रायद्वीप और जापान के बीच लगभग समान दूरी पर स्थित है। इसे दक्षिण कोरिया में डोकोडो और जापान में ताकेशिमा कहा जाता है। इसे लियानकोट रॉक्स के नाम से भी जाना जाता है, जिसका नाम अठारह सौ उनचास में फ्रांसीसी वेलर्स ने अपने जहाज के नाम पर रखा था। इस द्वीप समूह में स्वयं दो मुख्य द्वीप और लगभग तीस छोटी चट्टानें हैं, इसलिए विकल्प ए सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ए, जापान सी।
चलिए, वक्त हो चला है आज के एपिसोड से रिलेटेड अभ्यास प्रश्न को नोट करने का। तो अभ्यास प्रश्न है, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग यानी एनसीएसटी एक है। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए संवैधानिक निकाय, ऑप्शन बी गैर संवैधानिक निकाय, ऑप्शन सी सांविधिक निकाय या फिर ऑप्शन डी अर्ध न्यायिक निकाय। तो व्यूअर्स, इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना न भूलें। जल्दी मिलते हैं नए एपिसोड में कुछ और नए सवालों और नई नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।